हेलो फ्रेंस दिस इस मिगार्य और आप देख रहे हैं श्रेश भारत करिश्मा कपूर फिलाल तो फिल्मों की लाइम लाइट से दूर चल रही है लेकिन लेक्चर देने के मामले में वो निकल गई है सबसे आगे जी हाँ करिश्मा कपूर हाली में हावड बिजनेस स्कूल आते हैं दरसल करिश्मा हावड बिजनेस स्कूल में हुई इंडिया कॉंफरेंस में भारत की स्पीकर के तौर पर शामिल हुई थी जिसमें वो इंडियन लुक में निजर आई एक्ट्रिस ने क्रीन कलर के सूट के ऊपर लॉंग कोट पहना हुआ था करिश्मा इस कॉंफरे करिशन में स्पीकर बनना वाकई खुशी और सम्मान की बात है थैंक्यू करीना इस सेशन को जॉइन करने के लिए ये बहुत ही स्पेशल था आपको बदा दे इस सेशन में करीना ऑनलाइन जुड़ी थी पर जब से करिश्मा कपूर ने इसकी जानकारी सोशल मीडिया पर शेयर की है तब से वो जब कर ट्रॉल हो रही है करिश्मा कपूर के सोशल मीडिया पोस्ट पर उनकी क्वालिफिकेशन के लिए जब कर ट्रॉल किया जा रहा है करिश्मा कपूर इस कॉंफरेंस में बतोर स् जिस पर कुछ फैंस उन्हें बढ़ाई दे रहे हैं करिश्मा की पोस्ट के बाद कुछ नेटिजन्स ने उन पर निशाना साधा है दरसन करिश्मा कपूर को उनकी क्वालिफिकेशन को लेकर ट्रॉल किया जा रहा है लोगों ने इस बात पर आपत्ती जताई है कि जो फुद चटी पास हो वो हाववर्ड में जाकर लेक्चर कैसे दे सकती है करिश्मा कपूर की पोस्ट पर एक यूजर ने लिखा चटी क्लास के बाद सीधे अमेरिका की यूनिवर्सिटी दूसरे ने लिखा हाववर्ड में लेक्चर वो भी इनका आपको बता दे कि करिश्मा कपूर ने बहुत कम उम्र में एक्टिंग करियर शुरू कर दिया था करिश्मा कपूर को लेकर बताये जाता है कि करिश्मा कपूर सिर्फ सिक्स्थ क्लास तक पढ़ी है करिश्म कपूर ने जल्दी एक्टिंग करियर शुरू किया इसी लिए उनको स्कूल छोड़ना पड़ा था वेल सौमू सौ बाते अब सब पर अगर ध्यान देने लगे तो लाइफ तो यो ही दुखी होकर कर जाएगी इसलिए बहतर ये हुगा कि इन सब बातों पर ध्यान न दे क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना सो टेक है चल पिल बाकि ऐसे ही लेटस्ट न्यूस से अपडेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब करें श्रेष्ट भारत को श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत